हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ टेस्टी sooji ka laddu बनाए हैं। ये बहुत जल्दी बन जाते हैं और खाने बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। जब भी आपके पास समय कम है और आपका कुछ मीठा खाने का मन कर रहा है तो ये झटपट से बन के तैयार हो जाते हैं और बहुत ही टेस्टी होते हैं खाने में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हम गैस ऑन करके एक पैन रखेंगे और ये मैंने यहाँ पर एक कटोरी सूजी ली है। ये मैंने यहाँ पर बारीक वाली सूजी ली है। अगर आपके पास मोटी सूजी है तो आप उसको मिक्सी जार में डाल के थोड़ा सा ग्राइंड कर लें। और अब हम इसको चलाते हुए जब तक रोस्ट करेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा सा चेंज ना हो जाए, यानी कि हमें इसको तीन से चार मिनट तक ही रोस्ट करना है। हमें इसका बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है। तो दो मिनट के बाद अब हम इसमें दो चम्मच शुद्ध मैंने यहाँ पर घी लिया है, ये इसमें डाल देते हैं और इसको भी अच्छे से इसमें मिक्स कर देते हैं। और ये मैंने अच्छे से घी को मिक्स कर दिया है। तो ये मैंने यहाँ पर दो चम्मच कोकोनट का पाउडर ले लिया है, तो पाउडर इसमें डाल देते हैं और इसको भी अच्छे से हम इसमें मिला देते हैं। अभी हम इसको दो मिनट के लिए और रोस्ट करेंगे और ये आप देख सकती हैं इसका कलर चेंज हो गया है, यानी कि मैंने इसको टोटल चार मिनट तक रोस्ट किया है और ये अच्छे से भुन गई है। तो ये मैंने यहाँ पर आधी कटोरी पिसी हुई चीनी ले ली है, तो चीनी इसमें डालेंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ी सी कम या ज़्यादा कर सकती हैं। और ये मैंने चीनी को भी अच्छे से इसमें मिक्स कर दिया है। तो ये मैंने यहाँ पर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं, जिसमें मैंने थोड़े से काजू, थोड़े से पिस्ते, जिनको मैंने इस तरह से चॉप कर लिया है, ये इसमें डाल देते हैं। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी मनपसंद के अनुसार इसमें कोई भी डाल सकती हैं। और अब हम गैस को ऑफ कर देते हैं और उसको ठंडा होने के लिए एक बाउल में निकाल लेते हैं। हमें इसको बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, हमें इसको थोड़ा सा गुनगुना ही रखेंगे, नहीं तो ये अच्छे से बाइंड नहीं हो पाएगा। तो ये हल्का सा गुनगुना है। तो ये मैंने यहाँ पर दो चम्मच दूध लिया है, तो इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके दूध डालेंगे। हमें इसमें बहुत ज़्यादा दूध नहीं डालना है, तो इसमें थोड़ा थोड़ा करके ही दूध डालेंगे। और ये अच्छे से बाइंड हो गया, आप देख सकती हैं इसमें से थोड़ा सा दूध बच गया है। तो अब हम इसमें से थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसको लड्डू का आकार दे देंगे। तो इस तरह से हम इसको मसलते हुए गोल आकार दे देंगे। ये बहुत ही इजी रेसिपी है। जब भी आपको कुछ मीठा खाना है और आपके पास टाइम भी नहीं है तो आप ये लड्डू बना के खा सकती हैं। ये सबसे इजी रेसिपी है। ये देखिए कितने ही अच्छे लग रहे हैं देखने में। तो इसी तरह से हम दूसरा लड्डू बनाएंगे। तो सेम प्रोसेस से हम थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इस तरह से हम इसको गोल आकार दे देंगे। बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में। तो इसी तरह से हम सारे लड्डुओं को बना बना के तैयार कर लेंगे। वाह जी वाह, कितने ही यम्मी लग रहे हैं देखने में। तो आप इनको एक बार बना के ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरी रेसिपी को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें। फिर मिलेंगे अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।